सैंधव सभ्यता के लोग यातायात के लिए दो पहिए एवं चार पहिए वाली बैलगाड़ी या भैंसा गाड़ी का उपयोग करते थे। मेसोपोटामिया के अभिलेखों में वर्णित मेलुहा शब्द का भी प्रयास सिंधु सभ्यता से है। संभवतः हड़प्पा संस्कृति का शासन वर्णिक वर्ग के हाथों में था। पिंगट ने हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा है। सिंधु सभ्यता में सिंधु सभ्यता के लोगों लोग धरती को उर्वरता की देवी मानकर इसकी पूजा किया करते थे। वृक्ष पूजा एवं शिव पूजा के प्रचलन के साक्ष्य भी सिंधु सभ्यता से मिलते हैं। स्वस्तिक चिन्ह संभवतः हड़प्पा सभ्यता की देन है। इस चिन्ह से सूर्य उपासना का अनुमान लगाया जाता है। सिंधु घाटी के नगरों में किसी भी मंदिर के अवशेष नहीं मिलते हैं। सिंधु सभ्यता में मातृदेवी की उपासना सर्वाधिक प्रचलित थी। पशुओं में कुब्बड़ वाला सांड इस सभ्यता के लोगों के लिए विशेष पूजनीय था। स्त्री मृण्मूर्तियाँ, मिट्टी की मूर्तियाँ अधिक मिलने से ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि सैंधव सभ्यता मातृसत्तात्मक था। सैंधववासी सूती सैंधववासी सूती एवं ऊनी वस्त्रों का प्रयोग करते थे। मनोरंजन के लिए सैंधववासी मछली पकड़ना, शिकार करना, पशु पक्षियों को आपस में लड़ाना, चौपाड़ और पासा खेलना आदि साधनों का प्रयोग करते थे। सिंधु सभ्यता के लोग काले रंग के डिजाइन किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। सिंधु घाटी के लोग तलवार से परिचित नहीं थे। कालीबंगा एकमात्र हड़प्पाकालीन स्थल था जिसका निचला शहर सामान्य लोगों के रहने हेतु भी किले से घिरा हुआ था। कालीबंगा का अर्थ है काली चूड़ियाँ। यहाँ से पूर्व हड़प्पा स्तरों के खेत जोते जाने के और अग्नि पूजा की प्रथा के प्रमाण भी मिलते हैं। पर्दा प्रथा एवं वेश्यावृत्ति सैंधव सभ्यता में प्रचलित थी। शवों को जलाने एवं गाड़ने यानी दोनों प्रथाएं प्रचलित थीं। हड़प्पा में शवों को दफनाने जबकि मोहनजोदड़ो में जलाने की प्रथा विद्यमान थी। लोथल एवं कालीबंगा में युग्म समाधियां मिली हैं। सैंधव सभ्यता के विनाश का संभवतः सबसे प्रभावी कारण बाढ़ था। आग में पकी हुई मिट्टी को टेराकोटा कहा जाता है। सैंधव सभ्यता के प्रमुख स्थल, नदी उत्खननकर्ता एवं वर्तमान स्थिति। नंबर वन हड़प्पा रावी नदी के पास दयाराम साहनी ने इसकी खोज करी थी 1921 में। वर्तमान स्थिति पाकिस्तान पाकिस्तान का मोट मोंटगोमरी जिला है। नंबर दो मोहनजोदड़ो सिंध नदी रखल रखलदास बनर्जी 1922 में खोज करी थी। पाकिस्तान की सिंध प्रांत का लरकाना जिला। नंबर तीन चन्हूदड़ो सिंध नदी गोपाल मजुमदार उन्नीस सौ इकतीस में सिंध प्रांत में पाकिस्तान में है। नंबर चार कालीबंगा घंगर नदी जो वर्तमान में सरस्वती के नाम से जानी जाती हैं।
बीबी लाल एवं बी के थापर ने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में इसकी खोज की थी। राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला में वर्तमान स्थिति है। कोट दीजी सिंधु नदी, खोजकर्ता फजल अहमद थे उन्नीस सौ तिरपन में। सिंध प्रांत का खैरपुर स्थान है। रंगपुर ये मादर नदी रंगनाथ राव ने ही खोज की थी उन्नीस सौ तिरपन से चौवन में। गुजरात का काठियावाड़ा जिला है। रोपड़ सतलज नदी यज्ञदत्त शर्मा उन्नीस सौ तिरपन से छप्पन में पंजाब का रोपड़ जिला है। लोथल भोगवा नदी के समीप रंगनाथ राव ने ही खोज की थी उन्नीस सौ पचपन से उन्नीस सौ बासठ में। गुजरात का अहमदाबाद जिला है। आलमगीरपुर हिंडन नदी यज्ञदत्त शर्मा ने खोज की थी सन उन्नीस सौ अट्ठावन में। उत्तर प्रदेश का मेरठ जिला। सुतकांगडोर दासक नदी के किनारे है। आर एच स्टाइल एवं जॉर्ज डेलस ने खोज की थी उन्नीस सौ सत्ताईस में एवं उन्नीस सौ बासठ में भी। ये पाकिस्तान के मकराना में मकरान में समुद्र तट के किनारे है। नंबर ग्यारह बनमाली बनमाली रंगोई नदी के समीप है। रविंद्र बिष्ट रविंद्र सिंह बिष्ट ने उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी खोज की थी। हरियाणा का हिसार जिले में ये है बनमाली। नेक्स्ट धोलावीरा रविंद्र सिंह बिष्ट ने ही खोज की थी सन उन्नीस सौ नब्बे में। ये गुजरात के कच्छ जिले में है।